जब मैंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था, वीडियोस बनाने स्टार्ट किए थे 2018 में,
टेड टॉक करने गए थे, तो उसका क्या एक्सपीरियंस था?
काफ़ी पहले था कि रीजनल में चले जाओ, नॉर्दर्न टेरिटरी में चले जाओ, तस्मेनिया में चले जाओ, PR आ जाएगी।
बहुत सारे ना मिसकंसेप्शंस होते हैं स्टूडेंट के वीज़ाज़ को लेके, माइग्रेशन को लेके।
हमें ना आप एक और स्टूडेंट वीज़ा दिला दो। मैंने बोला नहीं, ज़रूरत ही नहीं है, आपकी PR आ रही है।
जो भी जनता चाहे इंडिया, पाकिस्तान कहीं से भी देख रही है, कितने कितने तरीके हैं Australia में PR लेने के?
तो जिसके पास कोई ऐसा टैलेंट है इंटरनेशनल लेवल पे,
उसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है? मेरे जैसा कोई यूट्यूबर अगर कोई बहुत फेमस है जैसे इंडिया में, वो कर सकते हैं कि नहीं?
Australia में रहना है कि नहीं रहना है, PR लेनी है कि नहीं लेनी है, तो उनको ये नहीं पता कि it can get very difficult.
हाँ। उनको किसी ने सलाह दे दी नर्सिंग कर लो इसमें PR है, ऑटोमोटिव कर लो इसमें PR है। तो उनको क्या आप सलाह देना चाहोगे ऐसे स्टूडेंट्स को जो जंप करते हैं और जो अपनी लाइफ को रिस्क में डालते हैं? हाँ जी, सत श्री अकाल जी साਰਿਆਂ ਨੂੰ, की हाल चाल? तो भैया आज हमारे साथ हैं Suman Dua, ठीक है। तो आपने हमारे कुछ पुराने वीडियोस में इनको देखा होगा। तो पहले हम लोगों ने वीडियोस जो बनाई है वो माइग्रेशन रिलेटेड बनाई है। तो आज हम जानेंगे इनकी जर्नी के बारे में कि ये कैसे यहाँ पे आए हैं और अभी कौन सा बिज़नेस कर रहे हैं और क्या-क्या दिक्कतें आती है अगर किसी ने अगर बिज़नेस सेट करना हो और क्या-क्या बेनिफिट्स हैं उस बिज़नेस के। तो thank you so much आपने अपना टाइम दिया जी।
Thank you Navjot अपने शो पे बुलाने के लिए।
जैसे आप इंडिया से आए तो आप स्टूडेंट पे आए थे या किस तरीके से आए थे आप और किस ईयर में आए थे आप?
आ, तो मैं Australia आई हूँ 2005 में और my husband had to go through this journey. He came on a student visa. फिर जैसे you know usual scenario होते थे पहले, अभी तो lot has changed, you know people have got knowledge and everything, guide करने वाले लोग हैं स्टूडेंट्स को, पर पहले कोई गाइड करने के लिए नहीं होता था, तो टाइम लग गया सिटीजनशिप लेते लेते उनको।
हाँ जी। ओके।
सो uh, मैंने डायरेक्टली नहीं देखा ये सारा कुछ, but I have seen it through my husband. और बट जब तक मैं आई थी he was a permanent resident, so I came as a permanent resident.
Okay.
But he tells me stories कि क्या हुआ था, कैसे हुआ था और कैसे होता था। दो I am talking about two thousand, you know when he came, like nineteen ninety nine I think he came to Australia. तो तब बहुत कम स्टूडेंट्स आते थे, कुछ माइग्रेशन प्रोफेशनल्स नहीं होते थे जो गाइड कर पाते थे, माइग्रेशन एजेंट्स ही इतने ज़्यादा नहीं होते थे, तो काफ़ी उनका स्ट्रगलिंग टाइम रहा है।
हाँ जी।
तो आ, तब तो मेरे दिमाग में नहीं आया बट कि मेरे को इस प्रोफेशन में जाना है, it was too early for me. But शुरू से ही मुझे हमेशा ये होता था कि to create opportunities for others, लोगों की हेल्प करना किसी तरीके से। तो जब मेरे को मौका मिला आ, पढ़ाई करने का माइग्रेशन लॉ, तो I studied in 2017 which is way after. But तब तक ये है कि you know at that time we just got married, we had our kids, तो बच्चे थोड़े से बड़े हो गए थे and I could focus back on my career and I chose to become a migration agent.
हाँ जी।
और उसमें थोड़ा सा ये पर्सनल रीजंस भी थे कि जो हमने देखा है, लाइक मेरे हस्बैंड ने देखा है, my brother came to Australia as a student, my brother in law came to Australia as a student. तो वो जो सब लोगों ने देखा है और जो वो उन, uh, उन उनकी जो जर्नी रही है इतनी डिफ़िकल्ट कि इज़ देयर अ वे कि I can be a part of this journey to make it a bit easier.
हम्म।
तो ये हमेशा मेरे दिमाग में होता था। और जब मैंने अपनी जॉब शुरू की first, you know I started my job जैसे मेरे को लाइसेंस मिला 2018 में, तो जब मेरे पास स्टूडेंट्स बात बात करने आते थे तो मुझे लगता था कि hang on, like why are you studying for so long, आपकी तो permanent residency दो साल पहले हो जानी चाहिए थी, आपने क्यों नहीं तब स्टेप लिया?
हाँ जी।
तो वो हमेशा मुझे बोलते थे कि नहीं, हमें किसी ने गाइड नहीं किया। तो तब मैंने सोचा कि ऐसा क्यों है, लाइक इतना रॉन्ग एडवाइस क्यों है? I am talking about 2018, like I said कि अभी बहुत चेंज हो गया है, स्टूडेंट्स अभी बहुत समझदार हो गए हैं, which is really good. And I think part of the reason is कि इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, राइट?
हाँ जी।
जब मैंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था, वीडियोस बनाने स्टार्ट किए थे 2018 में, कोई भी नहीं था जो इन्फॉर्मेशन ऐसे देते थे। और जो हमारे कुछ कलीग्स होते थे और जो माइग्रेशन प्रोफेशनल्स या लॉयर्स थे, वो बोलते थे कि why you are providing this free information, why you are doing this, कि लोग तो अपने आप कर लेंगे अपना visa, then why do they need you?
okay.
I said well, अगर मैं किसी की वन ऑन वन हेल्प कर रही हूँ तो मैं एक ही बंदे की हेल्प कर रही हूँ, राइट?
हाँ।
और अगर मैं वीडियो से इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ, अगर किसी का भला हो रहा है, तो maybe hundred people are going to get permanent residency in Australia. So I chose that path and I am so glad कि जब लोगों ने मुझे मना किया, मैंने अपने अंदर की आवाज़ सुनी और मैंने वो अपना जो मेरा डिसीजन था कि मैं हमेशा ऐसे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती रहूँगी, ऑनेस्ट एडवाइस प्रोवाइड करती रहूँगी। अगर किसी को लगता है कि I am being I am not being fair to my profession, let it be, क्योंकि आई थिंक इंफॉर्मेशन देना, सही इन्फॉर्मेशन देना uh, सबका हक है, हर हर एक का हक है कि एक सही इन्फॉर्मेशन लेना।
हाँ जी। तो आपने बताया कि अब चलो 2000 और फिर 2018 आना, उसके बीच में कुछ तो आपने किए होंगे बिजनेस वगैरह या कुछ ना कुछ तो किया ही होगा।
देखो, वो कहते हैं ना कि before you become successful you have to fail a few times, ठीक है?
हाँ जी। okay.
एक सक्सेसफुल बंदे और एक फेलियर में क्या फ़र्क होता है कि फेलियर ने एक बारी दोबारा ट्राई नहीं किया, राइट?
हाँ।
अगर हम बार बार फेल हो रहे हैं और फिर भी ट्राई कर रहे हैं तो एक ना एक दिन तो सक्सेस मिलेगा ही। So this is actually my third business.
Okay.
I failed in two other businesses. Uh, we had a hospitality business. I failed miserably in that one क्योंकि बहुत एंटी सोशल बिजनेस था, रात के आवर्स थे and you know we had a family, we couldn't do it.
Okay.
But अच्छा हुआ वो मैंने करके देख लिया, बिकॉज अब मेरे को एग्जैक्टली पता है कि hospitality is not the business I am going to get into.
Okay.
और फिर I started like internship kind of you know थोड़ा सा मैंने स्टार्ट करने की कोशिश की, but because that was also related to kind of you know visas and migration and not having a license was an issue, so I failed in those businesses. And then when I started this business I was sure कि मेरे को ये करना है। और ये बिजनेस स्टार्ट करने से पहले मैंने साढ़े तीन साल जॉब की है किसी के under. So I had a mentor, I had lot of help just to make sure that I'm doing the right thing.
Okay.
But in saying that, I always had the passion to go and find the answer, right? मतलब सॉल्यूशन फाइंड करना एक मेरा हमेशा से लाइक यू नो एक पजल सॉल्व करना ना मुझे हमेशा एक्साइटिंग लगता है कि अगर कोई आके बोल रहा है कि कोई ऑप्शन नहीं है मेरे पास वीज़ा की, like how come we got like so many different type of visas, कुछ ना कुछ तो होगा, कुछ ना कुछ तो हल निकलेगा, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि हर एक प्रॉब्लम का कोई ना कोई सॉल्यूशन तो होता ही है।
हम्म, हाँ, ट्रू।
So, uh, and this is something I always enjoyed, like even when I was not a migration agent, you know, finding solutions.
हाँ जी।
तो uh, इसके ज़रिए और लोगों की हेल्प हो रही है, लोगों को, लोग बड़े खुश हो रहे हैं, मुझे आके बोल रहे हैं कि uh, हमें तो किसी ने ये बताया ही नहीं। How come it's all there, like you know it's just there.
हाँ।
So I am very glad, I am very grateful कि मुझे uh, एक करियर मिला, थोड़ी लेट मिला मेरी लाइफ में, बट मुझे एक मिला, एक पर्पस मिला मतलब मेरी लाइफ का। So I am really happy for that.
Okay, अभी मेरे को एक ये चीज़ बताओ कि जैसे मान लो किसी ने, आप जब माइग्रेशन एजेंट हो अभी, है ना, इसकी क्या टर्म होती है? मतलब माइग्रेशन लॉयर, लॉयर अलग होते हैं तो?
हाँ, हमारी टर्म होती है registered migration agent, because we need a license, we need a registration to practice as a migration agent.
हाँ जी।
So Australia में अगर बिना लाइसेंस के कोई आपको माइग्रेशन एडवाइस दे रहा है तो वो इलीगल है।
ओके, तो इसका कोर्स करना पड़ता है, क्या फीस वगैरह क्या होती है इसकी?
आ, देखो अभी मुझे नहीं पता क्योंकि इन्फ्लेशन की वजह से <laughs> सब कुछ बहुत महंगा हो गया है, बट एक साल का कोर्स है ये, but you need to have a degree before that.
हम्म। वो डिग्री किस में होनी चाहिए?
किसी भी फील्ड में आपके पास अगर डिग्री है, अगर इंडिया से भी आपके पास बैचलर्स या मास्टर्स डिग्री है, तो आपके पास यहाँ पे अगर permanent residency है तो आप ये वाला कोर्स कर सकते हो।
हम्म। ओके, ठीक है। तो अभी जैसे मैंने तो आपको देखा है स्टोरीज़ में जो आपकी देखा था, आप टेड टॉक करने गए थे, तो उसका क्या एक्सपीरियंस था और वो कैसे होती है? मेरे को नहीं पता है कि क्या सीन होता है, हमने सुनी है लोगों की, तो उसमें क्या प्रोसेस होता है और कैसे आप जा सकते हो वहाँ पे?
हम्म। देखो ये जो टेडेक्स टॉक की जर्नी है, it was a very long journey for me. पहली बात तो मैंने वो मैनिफेस्ट किया, राइट, कि मुझे टेडेक्स टॉक करनी है। तो मैंने किसी की देखी थी, हम सबने देखी होती है किसी ना किसी की, तो I got like really inspired कि दिस इज समथिंग।
हाँ जी। सबने, हाँ।
और मेरा पैशन है ऑस्ट्रेलियन माइग्रेशन, तो मैंने सर्च किया कि हाउ कम ऑस्ट्रेलियन माइग्रेशन के ऊपर कोई भी टेड टॉक नहीं है।
तो मैंने अपनी TED talk you know script करनी शुरू कर दी। टुक सम टाइम because एक थोड़ा फॉर्मेट होता है, फॉर्मूला होता है। There are lot of things you can not talk about on TED TED stage कि आप अपने बिजनेस के बारे में नहीं बात कर सकते, कुछ प्रमोट नहीं कर सकते, तो उनके काफ़ी रूल्स होते हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस हैं।
ओके। ओके। तो आपको मतलब स्क्रिप्ट पहले भेजनी पड़ती है, वो अप्रूव करते हैं, ऐसा होता है?
या तो स्क्रिप्ट उनके हिसाब से होनी चाहिए और आपका कोई पर्सनल एजेंडा नहीं होना चाहिए।
ओके।
तो मेरा पर्सनल एजेंडा तो था ही नहीं।
Okay.
तो उसमें यह है कि आपका कोई पर्सनल एजेंडा नहीं होना चाहिए, आपके बिजनेस की कोई प्रमोशन नहीं होनी चाहिए, कमर्शियलाइजेशन नहीं होनी चाहिए उसमें।
Okay.
तो आ, पर मेरे को पता था कि it was just so that I can reach a wider community, tell them about Australian migration कि अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, सोच रहे हो कि आपको Australia में मूव होना है परमानेंटली, तो पॉसिबल है अगर आप राइट स्टेप्स लोगे, राइट एडवाइस लोगे, तो डेफिनेटली आप Australia में मूव हो सकते हो। तो उसके लिए बहुत एप्लीकेशंस मैंने डाली थी, क्योंकि आपको पता है बहुत, अगर आप परसेंटेज देखो टेडेक्स टॉक स्पीकर्स जो हैं, टेड टॉक के स्पीकर्स जो हैं, they are like maybe one और टू परसेंट, लाइक बहुत ज़्यादा लोग टेड टॉक पे नहीं जाके अपनी टॉक करते, you know, even doesn't matter how popular they are, but the reason for that is it is a very hard process and long process.
Okay.
तो बहुत सारी एप्लीकेशंस डाली थी, I don't know fifty, I don't know, maybe applied at fifty जो ऑर्गेनाइजर्स होते हैं टेड टॉक के, और एक जगह से मेरी सिलेक्शन हुई क्योंकि उनकी जो थीम थी विच वॉज बियॉन्ड बॉर्डर्स, वो मेरी टॉक से मैच कर रही थी।
Okay. Okay.
So that was luckily that was in India. उससे पहले मेरे को एक अपॉर्चुनिटी मिली थी यूके में, बट यूके के कोई रीजनल एरिया में हो रही थी, बट वहाँ पे मैं जा नहीं पाई थी एकदम से because they only gave me like seven days notice. तो फिर जब मेरे को ये अपॉर्चुनिटी मिली, I just quickly grabbed it and I flew, like they just told me like five days ahead और समथिंग, और I straight away booked my flight and I had my talk ready. और वो फ्लाइट में मैं प्रैक्टिस करती गई because you can't, you don't have like anything in front, right? You have to memorize everything and then talk.
Okay.
So it was a big challenge, but I think उसकी वजह से मैं काफ़ी लोगों को रीच कर पाई हूँ, क्योंकि अगर आप कोई ऑस्ट्रेलियन माइग्रेशन पे टॉक अगर आपको देखनी है या माइग्रेशन पे कोई टॉक देखनी है, तो my talk comes there and it's on the topic of Australian migration, which is really close to my heart.
Okay. ठीक है। तो अ, उसमें ऐसा कट्स वगैरह भी होते हैं? मतलब एक ही फ्लो में आपको बोलना है, अगर कुछ फंबल हो गया वो करते हैं कुछ सही?
Yeah yeah. Uh, वो कई बारी ऑर्गेनाइजर्स बोल देते हैं कि बी कंफर्टेबल, अगर कुछ चॉप करना होगा तो हम कर देंगे, but you have to just make sure कि ऐसा कुछ ना हो और आपने अच्छी तरह से प्रैक्टिस की हुई हो।
ओके। ओके, तो उसके लिए कोई फ़ी वगैरह भी देनी पड़ती है, क्या होता है?
नहीं।
एक चीज़ और है जो मैंने आपका देखा था, आप ना फोर्ब्स वाली लिस्ट पे भी थे, तो उसका क्या सीन था? वो वो कैसे हुआ सब कुछ?
वो भी एक्चुअली आपको सबमिट ही करना पड़ता है। तो उसमें टॉपिक था, क्योंकि तब मैं अपनी टेड टॉक के लिए प्रिपेयर कर रही थी, मेरी टेड टॉक तब नहीं हुई थी।
ओके।
तो वो ढूंढ रहे थे वो लोग जो चाहते हैं कि उनकी टेड टॉक कभी आए और उनके पास कोई इंटरेस्टिंग टेड टॉक का टॉपिक है। तो मैंने अपना टॉपिक भेजा था, तो उन्होंने दस लोगों का चूज़ किया था, उसमें मेरा भी आया था। सो एंड उसमें मैं ये बोल रही हूँ कि I want to talk about this, but I think again maybe manifestation लगा लो, विजुअलाइजेशन लगा लो, कि वो मैंने ऐसे एक्सप्रेस किया कि मुझे टेड टॉक करनी है, और फिर मेरी एप्लीकेशन भी उसके आई थिंक चार या पाँच महीने के बाद अप्रूव हो गई थी।
ओके। ओके, तो ठीक है, चलो ये तो होगी आपकी पर्सनल। अभी जो मेरी ऑडियंस है स्पेसिफिक स्टूडेंट वाली, उनके बारे में थोड़ा नॉलेज लेते हैं आपसे। जैसे बहुत सारे ना मिसकंसेप्शंस होते हैं स्टूडेंट के वीज़ाज़ को लेके, माइग्रेशन को लेके, तो उसके बारे में आप कुछ बताओ कि क्या सही है, क्या गलत है?
देखो स्टूडेंट्स, पहली बात तो I want to really appreciate all the students जो भी हैं यहाँ पे, बहुत मेहनत कर रहे हैं और उन्होंने अपने आप को इन्फॉर्म रखा हुआ है माइग्रेशन चेंजेस के लिए कि क्या हो रहा है माइग्रेशन में। और सोशल मीडिया पे जैसे वो फॉलो करते हैं कंटेंट जो माइग्रेशन रिलेटेड न्यूज़ आती है, हमेशा अपडेटेड रहते हैं। वो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर आपको पता है कि आपका एंड गोल जो है वो है permanent residency, राइट? तो उसमें से एक इंपॉर्टेंट स्टेप्स जो होगा वो यही होगा कि आप अपनी नॉलेज हमेशा ऑन टॉप रखें, हंड्रेड परसेंट रखें, बट उसमें भी थोड़ा सा बैलेंस। बैलेंस ये कि जस्ट बिकॉज आपकी आप न्यूज़ सुन रहे हो, अपडेटेड रख रहे हो, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सब पता है। ओके? तो there is has to be a balance, right?
हम्म।
जहाँ पे आपको माइग्रेशन प्रोफेशनल की ज़रूरत है वहाँ पे आप ज़रूर यूज़ करो, जिसको आप ट्रस्ट कर सकते हो, उससे ही आप अपनी एप्लीकेशन का प्रोसेस करवाओ। और कई बार क्या होता है कि हमें लगता है कि सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है सोशल मीडिया पे, but I like I said, क्योंकि अभी it's like a sales kind of pitch also, isn't it?
हाँ जी।
आपको कुछ एजेंट्स या लॉयर्स लगा लो, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देते हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं देते। क्या कई बार क्या होता है कि जो वो थोड़ी इन्फॉर्मेशन है ना, that is that can ruin things, क्योंकि वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं है, आधी इन्फॉर्मेशन है।
हाँ।
तो अगर आप आधी इन्फॉर्मेशन से आप कोई अपना स्टेप ले लेते हो तो गड़बड़ हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल, यू नो, काफ़ी पहले था कि रीजनल में चले जाओ, नॉर्दर्न टेरिटरी में चले जाओ, तस्मेनिया में चले जाओ, PR आ जाएगी। ओके, PR आ जाएगी, but do you know how?
हाँ।
पढ़ाई करनी पड़ेगी। अगर दो साल की पढ़ाई नॉर्दर्न टेरिटरी में कर रहे हो, फिर भी छः महीने रहना पड़ेगा। Does your visa has two and half years? If your visa doesn't have two and a half years, should you go to Northern Territory? Maybe not.
जस्ट बिकॉज़ कि सब बोल रहे हैं कि नॉर्दर्न टेरिटरी चले जाओ, तस्मानिया चले जाओ, आपने पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं ली, आप वहाँ मूव हो गए। अब वहाँ जाके आप एकदम से आपको लगा कि नहीं कुछ गड़बड़ हो गई है, फिर आप हेल्प ले रहे हो, फिर आपको पता चला hang on that decision was wrong, you know.
हाँ।
तो आधी इन्फॉर्मेशन से कभी डिसीजन मत बनाओ। आ, देखो हम यहाँ आते हैं, like how much is the fee Navjot, पच्चीस तीस हज़ार डॉलर होगी साल की, अगर आप लगाओ तो साल की पच्चीस तीस हज़ार लगा लो आप।
ज़्यादा होती है। मैं हाँ, साल की डिपेंड करता है यूनी यूनी पे, किसी की पंद्रह हज़ार तो होती ही होती है।
हाँ, और अगले साल अभी देखना ज़्यादा हो जाएगी क्योंकि कैप लग गई है, unis have to you know recover the cost, so सारी फीस अभी अगले साल पंद्रह बीस परसेंट और ज़्यादा।
हाँ।
So we are talking about lot of money here. आप इतने पैसे आपने बड़े मज़े से यूनी को दे दिए, ठीक है। जब आपकी बारी आई माइग्रेशन एडवाइस लेने की, then you are thinking of for few hundred dollars you are thinking.
हाँ।
मैं कहती हूँ अगर फ्यू हंड्रेड डॉलर्स देके अगर आपको पांच एजेंट्स के पास भी जाना पड़ जाए, it is worth your money. क्यों? क्योंकि आपको एक पूरा एडवाइस मिल गया, और अगर पांच में से चार सेम राय दे रहे हैं ना तो ठीक ही दे रहे होंगे, क्योंकि अगर सब गलत राय दे रहे होंगे तो अलग अलग होगी, राइट?
हम्म। हम्म।
अगर सही दे रहे होंगे तो चार की तो सेम होगी ना।
से
Then you can make that judgement कि ये एडवाइस सही है, I will work on this strategy.
मैंने एक चीज़ देखी है, जो हमारी देसी जनता है ना, उनका पता क्या है, देखो अगर मोबाइल फ़ोन लेना है, गाड़ी लेनी है, तो वो बीस यूट्यूबर्स की वीडियो देखेंगे अलग अलग जाके कि किसने क्या क्या दिया है।
हम्म, हाँ।
जब आपकी लाइफ का वो एक बड़ा डिसीजन है, उसमें वो जगह जगह नहीं जाएंगे। वो मतलब मोस्टली ऐसा करते हैं कि यार वो तो ना चार्ज करते हैं मि- मिलने का भी, पर इधर बहुत लोगों को ये नहीं पता कि वो बंदे का भी टाइम एक कीमती टाइम है, तो सौ दो सौ डॉलर देना नहीं चाहते। वो चाहते हैं कि जिधर जिधर फ्री में इंफॉर्मेशन मिल रही है या कुछ एजेंट्स हैं जो जैसे फ्री में भी कंसल्ट कर लेते हैं, तो लोगों को लगता है कि वो बढ़िया ही होगा जो वो फ्री में कर रहा है, पर ऐसा नहीं होता ना।
बिल्कुल। तो अ, इसके ऊपर ना एक्चुअली मैंने नवजोत एक वीडियो बनाया था क्योंकि I wanted to kind of educate you know youngsters how to make a decision. एक ना जेफ बेजोस का डिसीजन मेकिंग एक अ, मतलब एक डायग्राम सा है कि कब आपको डिसीजन ध्यान से लेना चाहिए।
हम्म, ओके।
अब जैसे खाना क्या खाना है, we can doesn't impact our future, right?
हम्म।
कि यार कुछ भी खा लो, who cares, unless you are on a diet or something, then क्योंकि कंपाउंड इफेक्ट है, then you will you know check the calories and everything कि प्रोटीन कितना है, यू नो और सब चीज़ें कितनी हैं तब।
हाँ। हाँ। हाँ।
बट अगर आपका कोई ऐसा डिसीजन है which is not impacting your future that much, you can take it very quickly, right?
Hmm.
But let's say अगर कोई डिसीजन है कि लेट्स से आपका डिसीजन है मेरे को वर्ल्ड टूर करना है, तो वो आप थोड़ा सा और ध्यान से करोगे, है ना, क्योंकि मनी है। But it doesn't really ruin your future in any way, right? अगर आपके दस बारह हज़ार ज़्यादा लग भी गए तो it's alright, you are just doing an experience.
हाँ।
But अगर कोई ये डिसीजन है कि कोर्स कौन सा करना है, राइट, उससे क्या है आपका सारा फ्यूचर निर्भर है।
तो अगर वो डिसीजन लेने में आपके पैसे लग रहे हैं, एक हफ्ता भी लग जाए डिसीजन बनाने के लिए, टेक योर टाइम। क्यों? क्योंकि उस डिसीजन पे आपकी सारी लाइफ निर्भर है।
True.
So that's how I advise कि आप ये वाला डिसीजन ऐसे नहीं ले सकते कि अभी लंच में क्या करना है, कि क्योंकि ये आपके फ्यूचर पे डिपेंड है।
हाँ।
तो दो तीन यू नो लोगों से एडवाइस लो, फ्रेंड्स से भी एडवाइस लो, कोई बुरी बात नहीं है, आप फ्रेंड्स से भी पूछो उन्होंने कैसे PR ली। बट कीप इन माइंड कि माइग्रेशन रूल्स ओवरनाइट चेंज हो रहे हैं। पहले तो ये होता था हर साल बाद चेंज होते थे, <laughs> अब तो कोई पता नहीं, आज मैं आपको कुछ बताऊं कल वो वैलिड हो ना हो, you know disclaimer तो हो सकता है चेंज हो जाए।
हाँ। हाँ।
तो आपके फ्रेंड्स की अगर PR इजीली आ गई है, then you can't leave that thing last minute पे कि उसकी तो आ गई थी तो हम आराम से देख लेंगे कि आ ही जाती है, you know.
हाँ। Hmm.
So just just be little bit more I would say aware कि ये डिसीजन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको लाइटली मत लो आप।
ओके। देखो अभी आपको ना काफ़ी टाइम हो गया, मैं 6 साल हो गए माइग्रेशन में, है ना? तो आपने वो सॉरी 8 साल, हाँ मतलब बिजनेस अलग और वो अलग, हाँ ठीक है।
आठ साल। हाँ।
तो मेरे को एक चीज़ बताओ, आपने ना बहुत सारी वियर्ड्स वो भी फाइलें भी देखी होंगी कि किसी का बहुत केस बिगड़ा हुआ है कि बिल्कुल काम से गया हुआ है, उसने कोई गलत डिसीजन लिया, कोई ऐसी आपने देखे हैं?
हम्म। एक्चुअली बहुत होते हैं ऐसे। तो शुरू-शुरू में क्या होता था जब अ, हमारे पास आते थे, क्योंकि हमारे वीडियोस देख के बहुत लोग आते थे, क्योंकि मैंने बहुत like you know educational content मैं बहुत बनाती हूँ कि अवेयरनेस हो जाए। मतलब मेरे को ये नहीं है कि आप मेरे पास आओ अपना वीज़ा करने के लिए, because luckily by the grace of God we have actually more clients than what we can handle. तो हमें ये होता है कि अगर आप खुद से कर सकते हो या कहीं और भी जा सकते हो, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, दैट्स फाइन. बट अगर हमारे इंफॉर्मेशन देने से किसी का भला हो रहा है, we always wanted to do that. तो उसकी वजह से बहुत आते थे एप्लीकेंट्स और मैं उनको बताती थी कि ठीक है कर देते हैं आपकी अभी permanent residency का कर देते हैं, should be alright. They were like, so are you saying that we are going to get permanent residency? We've just finished our course. I said, yeah, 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 you will get it. तो बहुत सारे मेरे क्लाइंट्स थे जैसे उन्होंने दो साल की मास्टर्स की, टू एंड हाफ ईयर्स पे they got permanent residency. And they were like, no, we are not going to believe it, can we have a backup plan कि हमें आप हमें ना आप एक और स्टूडेंट वीज़ा दिला दो।
हाँ।
मैंने बोला नहीं, ज़रूरत ही नहीं है, आपकी PR आ रही है।
हाँ।
तो काफ़ी लोगों को ये बिलीव नहीं होता था कि इतनी जल्दी कैसे हो सकता है। रीज़न बीइंग कि उस टाइम पे जब किसी के पास भी लोग जाते थे, उनको ये बोलते थे हाँ ठीक है ये हो गया कोर्स, अब ये कर लो आप, अब ये कर लो।
हाँ जी।
तो I had so many clients जो सात सात आठ आठ साल से पढ़ाई ही करी जा रहे थे और मैं उनको बोलती थी hang on, we can get you something like in six months और twelve months.
ओके।
They just wouldn't believe us. और एप्लीकेशन डली हुई है और वो हमें बोल रहे हैं कि हमारा स्टूडेंट वीज़ा भी डाल दो as a backup <laughs> because they were so used to that.
क्योंकि ये चीज़ ना हम लोग सुनते हैं कि Australia में ना PR नहीं होती, 7 साल लग जाते हैं, 8 साल लग जाते हैं, अनलेस कोई मेरे जैसा केस हो कि जिसको यूनी से ही निकाल दिया गया हो, वो अलग है। जब आपकी एक डिग्री कंप्लीट है फिर आप दोबारा स्टूडेंट वीज़ा पे जा रहे हो, वो तो अलग चीज़ है, वो गलत है, क्योंकि गाइडेंस नहीं सही मिली उनको, वो वाला सीन रहता है।
बिल्कुल। आप बिल्कुल, तो जैसे आपने बोला कि अगर आपकी एक डिग्री फिनिश है, तो I am like you have finished the study, you have invested your money, now go all in with that degree.
अगर उसके लिए जॉब ढूंढनी है, जॉब ढूंढो, एम्प्लॉयर ढूंढना है, एम्प्लॉयर ढूंढो, पॉइंट्स इकट्ठे करने हैं, let's go all in with that because we already invested our money, as long as we can get a skills assessment, क्योंकि स्किल्स असेसमेंट भी यहाँ पे बहुत ज़रूरी है।
हम्म Okay.
Unless you going for employer sponsored visa then we can skip that also.
Okay.
But अगर जॉब है आपके पास अपनी फील्ड में, तो अभी तक मेरे पास ऐसा कोई केस नहीं है जो अपनी फील्ड में जॉब कर रहे हो और उनकी permanent residency ना आई हो।
ओके। एक मेरे को और जो भी जनता चाहे इंडिया पाकिस्तान कहीं से देख रही है, कितने कितने तरीके हैं Australia में PR लेने के?
देखो, डिपेंड करता है, but I would say generally I would say six to seven ways. जैसे पार्टनर वीज़ा हो गया, एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड में भी आगे दो या तीन तरह के वीज़ा हो गए। अब हमारे पास डामा भी है। अगर आप जैसे डामा में ये है कि अब जैसे नॉर्मल वीज़ा हम अप्लाई करते हैं ना, हम बोलते हैं कि आ, आपके आप अंडर फोर्टी फाइव हो, सिक्स ईच हो, आपके पास आ, ये सारी रिक्वायरमेंट्स हैं, तो उसमें अगर आपके पास ये रिक्वायरमेंट नहीं भी है तो आपको वो फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है।
डामा क्या होता है? अच्छा।
Are you fifty, you know, जैसे हमारे पास एक फैमिली आई थी, they had given up all hopes कि अब तो क्योंकि you know they got refusals, A T, फिर फेडरल, मतलब काफ़ी उनका मेस्ड अप केस था and they were over forty five.
Okay. Okay.
But then we figured out, okay, you're over 45, still we can go through DAMA, and the whole family got permanent residency through that.
Okay.
So uh, options होती हैं, थोड़ा सा you know you have to check कि कौन सी ऑप्शन आपको फिट करेगी।
ओके, हाँ, तो और आप बताएं डामा के आगे।
डामा है, एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड हो गया, पार्टनर वीज़ा हो गया, ग्लोबल टैलेंट वीज़ा है हमारे पास, बिजनेस वीज़ाज हैं जो अभी थोड़े से बंद हो गए हैं, but then we've got the small business owner for example in Queensland, then we've got the business visa in Canberra also. So you know there are few pathways like this.
Okay, जैसे मैंने अभी आपसे बात करी अ, कितने तरीके के PR वीज़ाज हैं, ठीक है। Australia ना बहुत लोग आना तो चाहते हैं, तो उनको क्या एडवाइस देना चाहते हो जो आगे आने वाले स्टूडेंट्स हैं?
देखो, अगर आप श्योर हो कि आपको Australia में आना है, पहली बात तो आप श्योर हो जाओ, ठीक है, डिसीजन बना लो, कहीं लिख लो कि मुझे Australia ही जाना है।
हाँ।
उसके बाद जो स्टेप्स हैं Australia आने के लिए, क्या स्टेप्स हैं, क्योंकि अगर आपके पास स्किल अभी नहीं है कोई, तो क्या अभी कोई वहाँ पे आप स्किल ले सकते हो? जैसे हमें पता है अभी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स नवजोत कितनी डिमांड है, we don't get it.
बहुत।
वहाँ पे आप कर लो कारपेंट्री, कैबिनेट मेकिंग, कुछ ऐसे कुछ कर लो। पढ़ाई करके अगर आप तीन से चार साल का फुल टाइम वर्क एक्सपीरियंस ले सकते हो, आपके पास एविडेंस है, वहीं से आप स्किल्स असेसमेंट करके आ सकते हो यहाँ पे Australia में। या अगर आपको इतनी देर नहीं वेट करनी, क्योंकि काफ़ी लोगों को होता है कि नहीं I am not gonna wait that much, but I am just saying कि sometimes waiting also pays you off, you know, if you have patience और आप राइट स्टेप्स ले रहे हो, दैट इज़ ऑल्सो गुड. नहीं तो फिर आप दूसरा रास्ता है कि आप स्टूडेंट वीज़ा पे आ जाओ। पर अगर आप स्टूडेंट वीज़ा पे आ रहे हो, क्या पढ़ाई कर रहे हो, वो again you have to research a lot. आपकी बैकग्राउंड पे डिपेंड करता है, फ्यूचर गोल्स पे डिपेंड करता है।
Australia की जो स्किल्स डिमांड लिस्ट है उस पर डिपेंड करता है। तो स्टूडेंट वीज़ा एक ज़रिया हो गया, एक हो गया कि आप वहाँ से स्किल हो जाओ, एक है कि अगर आपके पास ऑलरेडी वहाँ पे एक्सपीरियंस है, जैसे हमारे बहुत सारे ओवरसीज़ एप्लीकेंट्स हैं जिनको हम यहीं से ही इनविटेशन उनका आ जाता है, but of course they have to be like skilled. Like my client was working in IT company for example, he had three four years work experience, Delhi में काम करते थे वो, तो उनको हमने आ, सीधा यहाँ पे फोर नाइन वन पे बुलाया है, न्यू साउथ वेल्स ने उनको इनवाइट कर दिया था। एक और हमारे क्लाइंट थे Indian applicant, but he was working in US in Adobe, like at a very good post and earning really good money.
Okay. Okay.
तो उनको हमने ग्लोबल टैलेंट वीज़ा पे, उनका छः महीने में ही सब PR वगैरह हो गई थी, छः महीने में उनकी PR दिला दी थी with the whole family, क्योंकि यूएस में तो आपको पता है वो आपको सिटीजनशिप तो देते नहीं है।
Hmm.
He had that ten years visa and he was like middle age, you know, around forty years, and he was like, you know, वहाँ पे PR होनी नहीं है, so let's try Australia.
Okay. Okay.
उन्होंने हमसे कंसल्टेशन बुक करी। He was talking about like other visa, I was like hang on, let's get you global talent. So we got him that visa in six months, highly talented guy, you know, meeting the high income threshold.
Okay.
So आपके प्रोफाइल पर डिपेंड करेगा कि अब आपका प्रोफाइल देख के हम बता सकते हैं कि कौन सा वीज़ा आपको ज़्यादा सूट करेगा।
Okay.
और चीज़ ये भी है कि अगर आपकी कोई ऐसी स्किल है जो could be in high in demand in Australia, like health professionals हो गए या कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हो गए, तो आप ऑलरेडी अपनी जॉब्स ट्राई कर सकते हो यहाँ पे, एंड you never know कि आपको आ, यहीं से कोई स्पॉन्सर कर दे for that job.
Okay.
So this is also something which you should look at.
अभी आपने जो बात करी ग्लोबल टैलेंट वीज़ा वाली, उसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है? मेरे जैसा कोई यूट्यूबर अगर कोई बहुत फेमस है जैसे इंडिया में, वो कर सकते हैं कि नहीं?
देखो ग्लोबल टैलेंट वीज़ा का कुछ जैसे क्राइटेरिया है, एक तो यही है कि कोई हाईली टैलेंटेड हो गया, जैसे फॉर एग्जांपल कोई क्रिकेटर है, you know, वो आना चाहते हैं Australia में and he is already got you know that kind of calibre, या कोई भी जैसे कोई पियानो या एनीबडी लाइक जिसके पास कोई ऐसा टैलेंट है इंटरनेशनल लेवल पे, ओके, और इंटरनेशनल रिकग्निशन जिनकी हुई है, तो वो कर सकते हैं।
okay. सिंगर्स भी? ओके। हम्म, हम्म।
बाकी आ, एक ग्लोबल टैलेंट वीज़ा ये भी है कि अगर आप टारगेट सेक्टर में हैं, जैसे कि सर्कुलर इकोनॉमी हो गया, फिनटेक हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, हेल्थ इंडस्ट्री में हो गए, आप एजुकेशन इंडस्ट्री में हो गए, but then it has to be like a very high profile applicant, और या तो आप already high income threshold meet करते हो जो कि है one seventy thousand per year plus super, हाँ, जो Australia का है फेयर वर्क इनकम थ्रेशोल्ड, या आपको यहाँ पे कोई जॉब दे सकता है उतनी इनकम की, तो of course has to be somebody higher, right.
170,000 ओके।
So हमारे क्लाइंट्स जैसे कुछ हैं जिनको ग्लोबल टैलेंट वीज़ा मिला है।
Like I just gave you the example, the guy who was working in Adobe. And then, you know, these companies, you know, IT companies, I had a client from Nokia as well. He got that global talent visa as well. I had one engineer, uh, he was working at a very high position in an engineering firm. So uh, इस टाइप के जो अगर आपका प्रोफाइल है तो आप डेफिनेटली ग्लोबल टैलेंट वीज़ा देख सकते हो। बट जस्ट अपडेट, अभी ये सब क्लास तो यही रहेगी 858, बट इसका नाम अभी ये चेंज कर देंगे नेशनल इनोवेशन वीज़ा। इसका क्राइटेरिया भी थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, not too much, but I think they want to include people who want to set up the businesses as well in Australia.
Okay. अच्छा, आपने बिजनेस वाली बात करी, कुछ लोग जैसे इन्वेस्टमेंट वीज़ा भी तो होता है, उसका क्या सीन रहता है?
देखो वो एक्चुअली अभी बंद हो गया है, ठीक है?
ओके।
तो उसकी वजह अ, उसकी रिप्लेसमेंट में ये जो नेशनल इनोवेशन वीज़ा है, जिसका सब क्लास वही रहेगा ग्लोबल टैलेंट वाला 858। So we will have to see if people who want to invest money in Australia in a business, they might be able to come through this visa, but अभी इसकी अनाउंसमेंट हुई नहीं है, तो maybe in a month we will find out.
ओके। तो ऐसा नहीं कर सकता बंदा कि वहाँ से आके जैसे चलो जैसे पहले था इन्वेस्टमेंट वीज़ा, आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर सकते थे कि नहीं कर सकते थे?
Commercial yes, residential no.
Okay, कि अगर आप सिटी में कोई बिल्डिंग ही खरीद लो 10-15 मिलियन की।
हाँ, नहीं तो क्योंकि फिर वो हाँ, क्योंकि फिर वो तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो जाता ना फिर इन्वेस्टर्स का।
<laughs>
<laughs> तो वो नहीं अलाउ करते थे और जो इन्वेस्टमेंट भी है वो इनके जो कुछ अ, जो फंड कंपनीज़ थी उनके थ्रू ही आप कर सकते हो, अपनी मर्ज़ी से नहीं इन्वेस्ट कर सकते थे।
ओके। मेरे को पता है कि जैसे ना एकदम से तो पैसा नहीं बरसने लग जाता, तो काफ़ी टफ रहता है इसमें भी, क्योंकि आपको माइग्रेशन एजेंट्स हायर करने पड़ते हैं और भी जो लॉयर्स हैं ना, तो काफ़ी खर्चा होता है। तो वो आपने कैसे सेटअप किया सारा कुछ, क्योंकि खर्चा तो है और ऑस्ट्रेलिया तो बहुत महंगा है, खासकर जो लेबर पे जिसको हम लोग बोल देते हैं वो काफ़ी ज़्यादा है।
देखो, जब मैंने अपना ये बिज़नेस स्टार्ट किया, पहली बात तो मेरे दिमाग में ये आया ही नहीं कि चलेगा कि नहीं चलेगा या पैसे मैं कमाऊँगी कि नहीं कमाऊँगी। मेरे माइंड में तब यही था कि बस मेरे को ये करना है काम, I am enjoying this, I am enjoying helping people, I am liking this, I am grateful कि मैं इस प्रोफेशन में हूँ। और तब कभी नहीं सोचा कि कितने पैसे आ रहे हैं, आ भी रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, कोई चक्कर नहीं था। तो फिर उसके बाद मैंने सोचा हैंग ऑन कि अगर मेरे को I want to reach wider audience, you know, wider community, how can I do that more. तो अब मैं अकेली तो यू नो हफ्ते में कितने केस संभाल लूँगी, 4-5, यू नो अगर मेरे को ढंग से करना है तो not more than maybe 4 और 5। और अ, जब मैंने एक्चुअली ये बिजनेस स्टार्ट किया था, I was working 7 days. तो जस्ट लेटिंग यू नो कि अगर किसी को ये लगता है कि बिजनेस रन करना बहुत ईजी है, it's not. About uh, 3 years I was working almost 7 days, then I reduced to 6. Now I'm working 5 <laughs> days. तो अभी things have got a little bit better, but you know, uh, Navjot आपको पता ही है कि बिजनेस करना is not easy.
अ, हम्म, मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये मेरा बिजनेस नहीं है बट स्टिल मैंने जो छोटा सा अपना स्टार्ट किया है, इसमें ना आपको हर एक चीज़ खुद से करनी है। अगर कोई गेस्ट आ रहा है उसका सब कुछ देखना है कि हाँ पानी की दिक्कत ना आ जाए, इवन टॉयलेट वगैरह भी आपको खुद ही साफ करने होते हैं कि हाँ भाई अगला बंदा जो आ रहा है उसको सब सही मिले।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बिजनेस बहुत टफ है मेरे हिसाब से।
बिल्कुल, बट ये है कि अ, बिज़नेस स्टार्ट करने से पहले जो बस मैं ये एडवाइस देती हूँ कि बड़े लोग बोलते हैं हाँ कर लो, करना चाहिए अगर आपको पैशन है। बट अगर आपको अभी 100% नॉलेज नहीं है अपने फील्ड की, तो आप विच मीन्स अभी बिज़नेस के लिए रेडी नहीं हो, राइट?
ओके। पर कई लोग ये भी कहते हैं ना कि स्टार्ट कर लो, साथ-साथ में सीखते जाओगे।
देखो मेरे प्रोफेशन में ऐसा नहीं है because then I am risking other people's you know future also.
हाँ। हाँ।
तो मेरे प्रोफेशन में ये था कि मैं जब तक 100% कॉन्फिडेंट नहीं थी कि मुझे अब आता है, अब कुछ भी कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, किसी भी तरह का केस आ जाए, आई कैन हैंडल इट। जब तक मेरे पास वो कॉन्फिडेंस नहीं आया, आई डिड नॉट स्टार्ट. मैंने किसी के अंडर काम किया, ठीक है, साढ़े तीन साल। सो पहल नंबर वन पे हमेशा जो मतलब मेरा जो पर्सनल जो मुझे पर्सनली लगता है वो है नॉलेज, ठीक है। तो नॉलेज आपकी होनी चाहिए ए वन, क्योंकि this is the era of you know lot of competitors. तो ये नहीं है कि आपकी इंडस्ट्री में आप अकेले हो, अगर आप यूट्यूबर हो आप अकेले नहीं हो, आपको पता है ना कि कितने हैं और आप उन सबसे कम्पीट करो।
हाँ।
How do you stand out? The only thing you can stand out is with your knowledge, with your skills.
hmm. okay.
जो आपकी स्किल्स हैं, जो आपकी नॉलेज है, उसको कोई बीट नहीं कर सकता। फिर चाहे कोई कैसे भी वीडियो बना ले, 4K में कर ले, कुछ भी कर ले, कोई चक्कर नहीं है, क्योंकि अगर नॉलेज आपके पास है, you have everything and you should be ready to share your knowledge also with others.
हाँ।
हमारी कंपनी में क्या था, अभी अगर आप देखोगे ना, काफ़ी माइग्रेशन एजेंट्स के जो बिजनेस हैं वो सोल ट्रेडर हैं, एक अकेले।
हाँ जी।
क्यों? क्योंकि कई बारी अ, मतलब नॉट एवरीबडी, आई थिंक काफ़ी लोग पर ऐसे सोचते हैं कि मुझे किसी और को काम नहीं सिखाना, फिर वो तो फिर मेरे और उसमें क्या फ़र्क रह जाएगा।
हाँ, ये ये बहुत है स्पेशली हमारी देसी कम्युनिटी में कि कोई किसी को सिखा के राज़ी नहीं है।
हाँ, तो पर जब मैंने शुरू किया, मैंने कहा हैंग ऑन कि मैं अकेली आई कैन डू 4 और 5 cases. If I clone myself into 10, we can do 100, right? We can help 100 people. तो मेरा आइडिया हमेशा ये था कि हमारे कंपनी का जो कल्चर है वो है sharing knowledge with each other. जो मुझे पता है वो मेरे कलीग्स को भी पता है, मेरी टीम को भी पता है। हमारा नॉलेज लेवल is सेम.
सेम है।
तो हमारे सेशंस होते हैं हर week, mentor mentoring sessions, continuous professional development sessions. हम बहुत इन्वेस्ट करते हैं ट्रेनिंग पे अपनी टीम के लिए। तो अगर आप मेरे से बात कर रहे हो, मेरी टीम से बात कर रहे हो, you will get same advice from the whole company. तो अ, ये स्टार्टिंग में बहुत था कि हैंग ऑन कि मैंने इतनी मुश्किल से ये सब सीखा है कि मैं आगे किसी को सिखा रही हूँ। पर वो मैंने अपने आप को चेंज किया थोड़ा सा कि नहीं, I have to be a bigger person, कि मुझे ऐसे नहीं सोचना कि फिर तो मेरे और और लोगों में कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा।
हाँ।
तो हमेशा अपनी नॉलेज शेयर की है टीम के साथ and that's the reason we have agents now. और हमारा जो विजन है वो है we want to scale up to 50 migration agents everywhere in Australia. We want to have our branches overseas as well. अभी हमारे तीन ऑफिसेज हैं, brisbane, सिडनी, मेलबर्न पे। और having 50 migration agents means obviously we are talking about you know having agents in every city. You can walk into any of our office and you can talk to agents in any city. Um, और आपको बहुत हाई लेवल की सर्विस मिलेगी, ऑनेस्ट एडवाइस मिलेगा। और ये करना Navjot, you know it's not easy.
हाँ जी।
पहली बात तो ऐसे लोग ढूंढने जिनकी विजन आपके साथ मैच करती हो, जो मेरे वैल्यूज़ हैं। अगर मेरे हमारे जैसे कंपनी के वैल्यूज़ हैं heart, which is like honesty, effective communication, always learning, you know results first, team player. अगर उनकी वैल्यूज़ मेरे साथ नहीं मैच करते, कभी भी मैं उनको हायर नहीं करूँगी।
हम्म, नहीं ये चीज़ तो मैंने देखी, ये मैं इसलिए नहीं कर रहा कि आप यहाँ बैठे हो यहाँ जो भी है, पर मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि जिस हिसाब से मैंने भी अपनी फ़ाइल प्रोसेस करवाई है, मतलब काफ़ी क्विक रहता है। मैं अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ। बीच में ना मेरा एक दोस्त है, मेरे साथ ही रहता है, तो उसने ना लाइक जब मैं इंडिया जाने वाला था तो ऐसा सीन था कि मैं हमारा ना वो था कि मैंने उसको बोला कि भाई मेरा ना क्रेडिट कार्ड में पैसे हैं, क्योंकि इंडिया में तो चलना नहीं है, मेरे को इंडिया में पैसे चाहिए, तो जो भी तेरे पास कैश है तो मेरे को दे दे, तो मेरा क्रेडिट कार्ड यूज़ कर लियो, है ना।
हम्म।
और मैंने चले जाना था इंडिया, और उसका वीज़ा जिस दिन को ख़त्म हो रहा था उस दिन मैं इंडिया जा रहा था। जिस एजेंट से वो फाइल लगवा रहा था उस एजेंट ने शाम तक प्रोसेस ही नहीं किया था, और अगर वो बारह बजे के बाद हो जाता तो केस ख़त्म था।
ओह! या
तो ये भी बहुत होता है, पर वो मैंने आप लोगों के साथ देखा है कि काफ़ी क्विक सिस्टम है कि आप पीछे पड़ जाते हो बंदे की, भाई देर मत कर, ये डॉक्यूमेंट हमको दे दे।
हमारे साथ एक्चुअली उल्टा होता है कि हमें एप्लीकेंट्स बोलते हैं कि okay can I get some more time, क्योंकि अ, हमारा देखो वी वर्क लाइक आप लगा लो कि जैसे मैकडोनल्ड्स है, मैकडोनल्ड्स में सिस्टम है, आपने बर्गर ऑर्डर किया, पहले वो बंद करेंगे, पैटी करेंगे, वो प्रोसेस है, right?
हाँ वही ना। हाँ जी।
That's why it's so quick because there is a system. If there is no system in the business तो कभी भी वो प्रोसेस क्विक नहीं हो सकता।
हम्म।
तो हमारे हर चीज़ का एक प्रोसेस है। आपने साइन अप किया तभी आपको चेकलिस्ट आ जाएगी। अगर दो दिन में आपने हमें डॉक्यूमेंट नहीं भेजे, फ़ोन आने शुरू हो जाएंगे आपको कि डॉक्यूमेंट भेजो आप।
मेरे साथ हुआ था।
और जैसे ही आपके डॉक्यूमेंट आ गए, फिर हमारा टर्न अराउंड है कि दो दिन में आपकी फाइल हम, तो there is a system for everything.
हाँ जी।
और उसमें ये है कि कोई गलती होने का भी कोई रूम नहीं रहता। और हमारा you know tolerance towards error is zero percent and the whole staff knows that कि एरर्स बिल्कुल भी हम एक्सेप्ट नहीं करते, because the profession we are in, it's a very delicate profession we are in, तो गलती करने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता।
हम्म। ओके, ठीक है। ये क्वेश्चन ना मैं अपनी मम्मी के लिए पूछना चाहता हूँ, ठीक है। मैं बताता हूँ, पता क्या सीन हुआ, मेरी मम्मी की कोई तो फ्रेंड है, ठीक है, मैं इंडिया में, तो उनकी कोई तो रिलेटिव है जो यहाँ पे शायद सिडनी में, पता नहीं मेलबर्न में है, उन्होंने अब पता नहीं अब उनको अपने घर वालों से पैसे चाहिए होगा वो लड़की को, तो लड़की ने बोला कि पहले साठ लाख रुपए PR के लग रहे थे, अभी एक महीने में इन्होंने कर दिया कि नब्बे लाख रुपए लगेंगे।
हम्म।
तो मम्मी मेरी ने मेरे को ना फ़ोन किया, ऐसे रोज़ मैं बात करता हूँ ऐसे, तो मम्मी ने मेरे को रैंडम पूछा कि बेटा PR ਦੇ कितने पैसे लगते? मैं कहा मेरी PR के चक्कर में पूछ रहे कि होया कि नहीं होया। मैं कहा हाँ जी दसो। कह रहे कि ऐसे ऐसे ये दिक्कत है। तो उसने बोला, मैं कहा इतने तो नहीं लगते हैं कि साठ लाख रुपए यानी कि एक लाख बीस हज़ार डॉलर, अगर नब्बे लाख तो और आप जोड़ लो।
हम्म। हम्म, हम्म,
तो अब मम्मी सुन लो, आप बताओ कि कितना खर्च आता है अगर PR लेनी है? मतलब मैं स्टूडेंट वीज़ा की बात नहीं कर रहा, जब हम लोग फाइल कर लेते हैं उसका।
हम्म। बिल्कुल। तो देखो जो आपकी जो PR एप्लीकेशन है, अब अब डिपेंड करेगा कौन से वीज़ा की हम बात कर रहे हैं, बट एक single applicant I would say पाँच से छः हज़ार जो है एप्लीकेशन फ़ी होती है। जैसे हम स्किल्ड वीज़ा लगा लें या इवन कि अगर आप 186 या 482 की एप्लीकेशन फ़ी खुद दे रहे हो तो पाँच छः छः हज़ार आप लगा लो डिपार्टमेंट की फ़ी। आ, और आप depends now agent, I can't comment on that, depends कि एजेंट आपकी किस चीज़ में हेल्प कर रहे हैं। बट uh, आप ये जो बोल रहे हैं could be something else, sounds very fishy to me but doesn't sound right.
हाँ जी। तो मैक्स कितना जा सकता है? बारह हज़ार डॉलर अगर छः हज़ार फीस है।
I would say हाँ बारह हज़ार डॉलर, बट फिर डिपेंड करता है स्किल्स, क्योंकि you know lot of factors, skills assessment है उसमें कि नहीं है, कौन सी स्किल्स असेसिंग बॉडी है।
हाँ जी।
तो I would say all in all ले दे करके twenty thousand I would say.
Twenty thousand बहुत मैक्स पे है ना, यानी कि इंडिया के दस लाख रुपए।
या हम्म।
मम्मी अन्ने नहीं लगते साठ लाख।
<laughs>
ठीक है, ओके। तो अ, मेरे को अब ना थोड़ा अपने ऑडियंस के लिए ही जानना है ना, तो जैसे आपने पहले PR की बात करी थी, तो कोई बंदा इंडिया में बैठा है वो भी PR लेके आ सकता है और यहाँ से भी ले सकता है, है ना? तो उनको क्या गाइडेंस दोगे? क्योंकि पता क्या है, इंडिया में हमारे एजेंट्स बहुत गलत सलाह देते हैं कि आप इस कॉलेज में चले जाओ, क्योंकि बहुत सारे ना ब्लैक लिस्टेड कॉलेज भी हैं इधर यहाँ पे, कि कोर्स चेंज नहीं होते हैं बाद में, क्योंकि बहुत सारी जनता हमारी इधर आके उनको होता है कि हम लोग किसी भी को, कोर्स में चले जाएं, कोई मान लो IT में आया है या मान लो किसी एमबी में आया, एक बेसिक लगाते हैं, उनको किसी ने सलाह दे दी नर्सिंग कर लो इसमें PR है, ऑटोमोटिव कर लो इसमें PR है, तो उनको क्या आप सलाह देना चाहोगे ऐसे स्टूडेंट्स को जो जंप करते हैं और जो अपनी लाइफ को रिस्क में डालते हैं?
हम्म। देखो आ, एक बात तो है कि कई बारी इंडिया से वीज़ा लेने के लिए आपको कोई भी कोर्स में कई बारी आना पड़ जाता है, क्योंकि अब जैसे अगर PR नर्सिंग में है बट आपका बैकग्राउंड वो नहीं बन रहा या इंग्लिश नहीं आ रही है या let's say automotive आपने करनी है, वो है वेट कोर्स जो कि है सर्टिफिकेट और डिप्लोमा लेवल कोर्स हो गया, तो उसमें अब चक्कर ये आ जाता है कि इंडिया से वीज़े नहीं आते वैसे कोर्सेज के, तो थोड़ी सी गड़बड़ तो है देखो, क्योंकि यहाँ पे आके मोस्ट प्रोबेबली आपको राय दोबारा लेनी ही पड़ती है।
तो पहली बात तो आप वहाँ से जब आपने वीज़ा ले लिया, ठीक है, आपके बैकग्राउंड, फ्यूचर गोल्स के हिसाब से उन्होंने आपको एक बारी वीज़ा दे दिया। पर जब आप यहाँ पे आते हो, आप अपना रीअसेस करवाओगे सारा प्रोफाइल कि इस कोर्स में मैं आया हूँ, ये ठीक है, मुझे कंटिन्यू करना चाहिए या I have to change it. तो अभी जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने डाउनग्रेड कर लिया था नवजोत, अभी वो बंद भी हो गया सिस्टम क्योंकि बिल्कुल, क्योंकि universities of course they are not happy with it कि आप यूनिवर्सिटी में आए हो, वीज़ा आपको इसलिए मिला कि, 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 कि आपने यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है, फिर आपने डाउनग्रेड कर दिया, वीज़ा भी आ जाता है क्योंकि देखा जाए उनको देना ही पड़ेगा ना वीज़ा, क्योंकि अगर वो रिफ्यूज़ भी करते हैं तो आपके पास करंट वीज़ा तो तब भी है, तो वो मोस्टली दे देते थे आपको डाउनग्रेड में वीज़ा, अगर आपका थोड़ा बहुत आपका रीज़न वैलिड है।
हाँ जी, वीज़ा भी बहुत लोगों के कैंसिल हुए हैं। हम्म। मिलता जुलता था, हाँ।
तो अभी वो चीज़ नहीं आप कर सकते, वो हाई रिस्क हो जाएगा अगर आप डाउनग्रेड कर रहे हो। आपको पता है अभी जीटी क्राइटेरिया भी थोड़ा सा चेंज हुआ है। तो आप एक तो अपना लेवल मत चेंज करो, ठीक है।
ओके।
अगर आप बैचलर में आए हो, बैचलर में ही रहो। बैचलर में भी आपको बहुत अच्छे कोर्सेज मिल सकते हैं जिसमें permanent residency है। उसके बाद कई बार ये भी हो जाता है कि आप पैरेलली कोई कोर्स कर सकते हो या जब आपकी 485 वीज़ा आता है उस पर भी कुछ कोर्स कर सकते हो। बट मेरी एडवाइस यही होती है कि अगर आप एक पढ़ाई कर रहे हो, अगर हम उसको अच्छी तरह से करें, उसमें बढ़िया हमारी डिस्टिंक्शन आ जाए, उसमें हमारी बढ़िया जॉब लग जाए, तो उससे तो अच्छी कोई बात ही नहीं हो सकती ना। Then we don't have to look for anything else.
Okay, तो मतलब ये भी है कि अगर वो कोर्स मान लो PR लिस्ट में नहीं है, आप अच्छी डिग्री करके अच्छी जगह जॉब ले लो, तो एम्प्लॉयर भी आपका स्पॉन्सर कर देता है, वो भी एक रास्ता है।
वो भी रास्ता है। अब थोड़ी सी ये मिसकंसेप्शन है कि अगर आपने बिजनेस किया है तो PR नहीं आ सकती।
हाँ जी।
I have got so many clients जिन्होंने बिजनेस की डिग्री करी है और PR आई है। क्यों? क्योंकि उनको जॉब मिल गई थी। जैसे आ, हमारी कुछ जॉब्स है, मार्केटिंग स्पेशलिस्ट हो गई, information organisation professional, organisation analyst हो गए, पॉलिसी एनालिस्ट हो गए, बहुत सारी ऐसी ऑक्यूपेशंस फिर भी निकल के आती हैं, कस्टमर सर्विस मैनेजर हो गए, ये सारी ऑक्यूपेशंस बिजनेस डिग्री से ही निकल के आती हैं। बट ये है कि एक साल का हमें एक्सपीरियंस चाहिए, उसमें एक्सपीरियंस ले सकते हो तो PR आ सकती है, आपकी एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड वीज़ा भी डल सकता है।
ओके। अभी आपने बात करी बिजनेस डिग्री वाली, ठीक है, तो कुछ ऐसा वीज़ा भी पड़ते हैं ना, जैसे आपने कोर्स वगैरह कंप्लीट कर लिए, कुछ लोग अपना बिजनेस भी खोलते हैं, उसका क्या प्रोसेस होता है?
हमारे रीजनल क्वींसलैंड में है बिजनेस वीज़ा, तो अगर आप एक लाख डॉलर की इन्वेस्टमेंट करते हो तो वो आपको छः महीने बाद 491 वीज़ा दे देते हैं।
ओके, उसका कोई टर्नओवर वगैरह का भी सिस्टम होता है?
तो टर्नओवर की रिक्वायरमेंट उसमें नहीं है, but I would still say try to have like at least break even kind of business, क्योंकि उसमें फिर हम उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि अभी नया बिजनेस अभी लिया है, you know business plan दिखा सकते हैं फ्यूचर का।
हाँ जी।
तो बट ये है कि लाख डॉलर की इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। रीजनल क्वींसलैंड में उन्होंने पोस्ट कोड्स दिए हुए हैं स्पेसिफिक, वहीं पे ही बिजनेस होना चाहिए। स्किल असेसमेंट फिर भी आपको चाहिए क्योंकि है ये पॉइंट्स वाला वीज़ा ही है ना।
ओके। ओके, तो उसमें कोई भी बिज़नेस खोल सकते हैं, चाहे कोई ग्रोसरी स्टोर।
नया ही नहीं, उसमें नया नहीं कर सकते। आप एग्जिस्टिंग बिजनेस को ही खरीद सकते हैं, चाहे ग्रोसरी स्टोर हो गया, फ्यूल स्टेशन हो गया, कुछ भी हो गया, कैफ़े हो गया।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
तो बट एक और ऑप्शन भी है उसमें, अगर आपको खरीदना नहीं है तो अगर आपका खुद का बिजनेस है और आप अपना बिजनेस रन कर रहे हो दो साल के लिए, तब भी आप वो फोर नाइन वन वीज़ा उनसे आप ले सकते हो।
ओके, पर उतना ऑलरेडी आपके पास वीज़ा बचा भी तो होना चाहिए ना।
हाँ, बट उसमें थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी है। जैसे अब कुछ लोग होते हैं स्टूडेंट वीज़ा पे ही अपना बिजनेस शुरू कर लेते हैं, तो that can be counted.
ओके।
By the time आपका फोर एटी फाइव वीज़ा आया, पाँच छः महीने आपने फोर एटी फाइव पे भी किया वो बिजनेस, दो लाख की टर्नओवर होनी चाहिए साल की। दो लाख की टर्नओवर है तो आप फोर नाइन वन ले सकते हो।
ओके, अगर आपने दो साल चलाना है, अगर ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बिजनेस खरीद रहे हो उसमें कोई टर्नओवर की ज़रूरत नहीं है।
नहीं।
ठीक है, तो जैसे अभी आपका ना बिजनेस काफ़ी टाइम का हो गया, आपको ना कुछ फ़नी सी फाइल्स भी तो आपने देखी होंगी या फ़नी लोग आए हुए हों, कुछ ऐसा हुआ जो बहुत अलग हुआ हो, आपको लगता हो कि
सो फनी नवजोत, एक्चुअली फ़नी चीज़ें तो बहुत होती रहती हैं, बट um, थोड़ा सा जैसे डेलिकेट है, you know visas का सिनेरियो डेलिकेट होता है, तो sometimes it might like sound funny but it's actually not funny, you know, क्योंकि सिचुएशन ऐसी है।
हाँ।
बट कई बारी जो मेरे को uh, थोड़ी सी हैरानी होती है लोगों की बातें सुन के, uh, कुछ एप्लीकेंट्स आते हैं हमारे पास, जैसे अभी पढ़ाई कर रहे हैं या कुछ, you know, और uh, साथ में जॉब बहुत बढ़िया लग गई है किसी और फील्ड में, and you know they are over the moon कि यार मतलब पैसे तो बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो फिर वो हमें कई बार बोलते हैं, यार मैं सोच रहा हूँ कि मैं PR लूँ कि ना लूँ।
अच्छा।
<laughs> मतलब उनको, कई लोगों को ऐसा लगता है कि PR is like कि उनकी मर्जी है कि वो लें या ना लें, कि इट्स मतलब it's like a effort effortless thing.
हाँ।
तो उनको कई बार समझाना पड़ता है कि नहीं, you will have to plan now कि अगर आपको PR लेनी है तो you have to be sure about it also कि आपको PR लेनी है कि नहीं लेनी।
हाँ।
उनको लगता है कि ये इतनी ईजी चीज़ है कि हम बाद में सोचेंगे कि यार देखेंगे Australia में रहना है कि नहीं रहना है, PR लेनी है कि नहीं लेनी है।
हाँ।
तो उनको ये नहीं पता कि it can get very difficult. तो इट्स मतलब I know it's easy but with the right strategy, but it's not easy कि आप इसके बारे में सोचो भी ना और आपको PR मिल जाए।
पर वही है ना, कई लोगों का वो भी होता है कि उनको PR चाहिए ही नहीं है, कि हाँ पैसे पूसे कमा के इंडिया चले जाना है।
uh, ऐसे वैसे मैंने बहुत कम देखे हैं टू बी ऑनेस्ट, स्पेशली हमारी कम्युनिटी में।
हाँ।
मोस्टली uh, लोगों का माइंड चेंज हो जाता है बाय the time उनकी टीआर आ जाती है, then they नो कि नहीं एक्चुअली हमें यहीं रहना है।
हाँ। जी, काफ़ी लंबी पॉडकास्ट हो गई है, ठीक है, तो अभी क्लोज़ करते हैं। तो आप बता दें, कुछ सलाह देना चाहें हमारी ऑडियंस को, या कहाँ पे आपकी सर्विसेज ले सकते हैं, कैसे आपको रीच आउट कर सकते हैं?
बिल्कुल। सो uh, हमारी वेबसाइट है nationwidemigration dot com dot A U. आप हमारी वेबसाइट विज़िट करें, वहाँ पे डिफरेंट टाइप की सर्विसेज हैं जो हम ऑफ़र करते हैं, आप ऑनलाइन बुक कर सकते हो। बाकी हमारा यूट्यूब चैनल है, you know social media channels हैं जहाँ पे आप थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। और हमारे जो ऑफिस हैं वो brisbane, सिडनी और मेलबर्न में है। तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो या हमारे टीम के कोई भी एजेंट से आप बात कर सकते हो। हमारे टीम के जो एजेंट्स हैं वो हर एजेंट डिफरेंट वीज़ा के लिए स्पेशलाइज करते हैं। तो जब आप हमारी वेबसाइट पे जाओगे, आप अगर सर्विस कैटेगरी चूज़ करोगे, उसमें you have the option to choose your agent also. और हमारी वेबसाइट पे आप ये भी देख सकते हो कि कौन से एजेंट कौन सी लैंग्वेजेस में बात कर सकते हैं। तो जो लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हो, आप उन एजेंट्स के साथ बुक कर सकते हो।
ओके, तो कोई बंदा अगर इंडिया से है, ठीक है, तो वो वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं। आप इंडिया से भी फाइल्स लगाते हो ना?
बिल्कुल, तो अगर आप इंडिया में हो, आप हमारी वेबसाइट पे जब जाओगे बुकिंग ऑनलाइन, वहाँ पे ऑफशोर एक है, ऑफशोर वीज़ास, तो आप वो वाला लिंक से बुक कर सकते हो।
ओके, ठीक है जी, थैंक यू सो मच अपना टाइम देने के लिए।
Thank you Navjot.